ओम शांति। संगम युग पर हम बच्चे शिव बाबा से ज्ञान प्राप्त कर खुशी का अनुभव करते हैं, बाबा से सेवा की नई नई युक्तियाँ सीखते हैं। आज 6 अगस्त 2021 के महावाक्यों में हमने कुछ इसी प्रकार की बातें सुनी। आइए रिवाइज करते हैं आज के मुरली की विशेष बातों को। शुद्ध बनते हैं तो क्या होता है? खुशी रहेगी, सेवा करने का उमंग आएगा, औरों को भी शुद्ध अथवा योगी बनाएंगे, अपने को लायक बनाएंगे। अगर हीरे जैसी श्रेष्ठ जीवन बनानी है तो उसके लिए क्या पुरुषार्थ करना होगा? देही अभिमानी बनो, शरीर में ज़रा भी मोह ना रहे, फिक्र से फारिग हो, एक बाप को याद करते रहो, इस शरीर की संभाल करते रहो, इसी शरीर में रहते कर्मातीत अवस्था को प्राप्त करो, बाप को याद करो, गफलत नहीं करनी है। हम बच्चों की अवस्था कर्मातीत कब होगी? ऐसे मत समझना कि कोई बच्चे कर्मातीत अवस्था तक पहुंच गए हैं। रेस चल रही है, रेस जब पूरी हो तब फाइनल रिजल्ट होगी, फिर विनाश भी शुरू हो जाएगा। तब तक यह रिहर्सल होती रहेगी जब तक कर्मातीत अवस्था आ जाए। अंत में ही सबका पता पड़ेगा। इस समय एक भी कर्मातीत अवस्था को पा ना सके। अभी एकरस अवस्था किसी की भी बनी नहीं है। अंतिम शरीर है, इसमें ही पुरुषार्थ कर कर्मातीत अवस्था को पाना है। खुशी जास्ती उनको रहेगी जो कर्मातीत अवस्था को पाने का पुरुषार्थ करते रहते होंगे। अपने शरीर की संभाल करने की विधि क्या है? यह अमूल्य तन है, इसे निरोगी तंदुरुस्त रखो, खान पान की संभाल रखो, एक रस चलन रखो। इस शरीर में पुरुषार्थ कर देवी देवता बनना है। भक्ति मार्ग में जो संस्कार पड़ गए थे उन्हें मिटाने की विधि क्या है? अभी बाप को याद करना है, भक्ति का अक्षर कोई नहीं बोलना। हाय राम, यह भी भक्ति का अक्षर है। ऐसी कोई पुकार नहीं करनी है, कुछ भी उच्चारण करने की बात नहीं। ओम शांति भी घड़ी घड़ी नहीं कहना है। शांति माना अहम आत्मा शांत स्वरूप है, सो तो है ही, इसमें बोलने की बात नहीं रहती। तुम तो अर्थ समझते हो, फिर ओम शांति कहना भी फालतू है। हाँ, एक दो से पूछ सकते हो, शिव बाबा की याद में हो।
बाबा ने कृष्ण और नारायण के विषय में क्या कहा? पहले पहले सतयुग में होगा श्री नारायण, श्री लक्ष्मी से भी पहले श्री नारायण आएगा। वह तो बड़ा होगा ना, इसलिए श्री कृष्ण का नाम गाया हुआ है। नारायण से भी कृष्ण की महिमा जास्ती करते हैं, कृष्ण की ही जन्माष्टमी मनाते हैं, नारायण का बर्थडे नहीं मनाते। यह कोई नहीं जानते कि श्री कृष्ण सो नारायण। नाम तो बचपन का ही चलेगा ना। पहले पहले है शिव की जयंती, फिर है कृष्ण की, फिर है राम की। शिव बाबा को याद करने से क्या-क्या फायदे होते हैं? अडोल रहेंगे, ऊंच वर्षा पाएंगे, कमाई होगी, नारायणी नशा चढ़ेगा, ऊंच ते ऊंच पद पाएंगे, विकर्म विनाश होंगे, मुक्ति को पाएंगे। ये थे आज के मुरली की विशेष बातें। आज बाबा ने याद में रहने के अनेकानेक फ़ायदे हमें बताए। तो आज हम सारा ही दिन बाबा की याद में रहते खुशी का, अचल अडोल स्थिति का अनुभव करें। और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए आज की मुरली की कौन सी पॉइंट आपको अच्छी लगी जिसे आप धारण करेंगे। ओम शांति।